दोस्तों ये तो कल से भी बवाल दिन है। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका भाई Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya के Day 5. जी हाँ गाइस, इसके पहले ट्यूसडे के एडवांस बुकिंग के एपिसोड में भाई आखिर किस तरीके के दोस्तों यहाँ पे एडवांस कलेक्शन हुआ है, इसने एडवांस में क्या दोस्तों हासिल किया, वही इसके अलावा दोस्तों ये आज कमाई कितना कर सकती है, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। न केवल इतना बल्कि दोस्तों हम लोग कल का अर्ली एस्टिमेट भी देखेंगे। रात को दोस्तों मैं जो बातें बोल के गया कि इतना इतना कुछ ये करने वाली है, इसको मंडे के टेस्ट में आखिर इतना तो करना ही होगा, तो क्या ये उतना कुछ कर रही है या मामला अलग है, देखेंगे। उससे पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो हर दिन मिलते रहें। देखो भाई यहाँ पे कहने की बात यह है कि इतने सुबह सुबह वीडियो बनाते हैं, आपके पास जब ये वीडियो आया उससे एक घंटे पहले दोस्तों हम लोगों ने आ, मतलब तैयारी शुरू की है, एडिटिंग शूटिंग, तो <laughs> कर दो भाई लाइक और सब्सक्राइब तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू। Let's start. दरअसल गाइस देखो बात ऐसी है कि इस मूवी ने शुरुआत के तीन दिन कह सकते हैं कि अच्छा कलेक्शन किया और ये कमाई उनतीस करोड़ दस लाख रुपए दोस्तों रही। और कहीं ना कहीं अपने वीकेंड में दोस्तों कोई भी मूवी कर लेती है। आपने देखा होगा कि फाइटर का तीन दिन ठीक था, लेकिन संडे से मंडे के बीच में चौहत्तर परसेंट का दोस्तों ड्रॉप आया, जो कि एक अनबिलीवेबल दोस्तों मतलब बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड कह सकते हैं कि नंबर था। पूरा इंडस्ट्री दोस्तों शॉक्ड में आ गया, मतलब जिसकी हम लोग कल्पना कर रहे थे कि वो अपने फर्स्ट मंडे पंद्रह करोड़ से नीचे नहीं गिरेगी, वो आठ करोड़ कमाती है। तो गाइज़ क्या इसके साथ भी कुछ वैसा हुआ या फिर नहीं? क्या गाइज़ रात को बैठ के मैंने जो प्रेडिक्शन लगाया नंबर वैसे ही आए हैं या फिर अलग? तो आप लोग कह सकते हो कि भाई यहाँ पे कोई पिछहत्तर परसेंट का गाइस ड्रॉप देखने को नहीं मिला संडे से, लेकिन यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि ड्रॉप तो लगा है गाइस। अभी के हिसाब से अर्ली एस्टिमेट दोस्तों पैंसठ परसेंट के ड्रॉप की बात कर रहे हैं और देखा जाता है कि कोई भी मूवी दोस्तों इतना ड्रॉप तो लेती ही है संडे के हिसाब से। हालांकि फर्स्ट डे के हिसाब से दोस्तों अगर हम लोग इसका ड्रॉप देखें तो ये पैंतालीस परसेंट का भी ड्रॉप नहीं है, फोर्टी थ्री परसेंट का ड्रॉप है, जो कि गाइज एक मुझे लगता है कि अच्छी बात है। इस मूवी को साढ़े तीन करोड़ दोस्तों करना था तो ये मूवी अपने मंडे के टेस्ट में सक्सेसफुली पास हो जाती। तो अर्ली एस्टिमेट दोस्तों यहाँ पे रात को जो मैंने कहा था ठीक वैसा ही आ रहा है, यानी कि थ्री पॉइंट सेवन फाइव करोड़। गाइस Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya अपने फर्स्ट मंडे यानी कि वेरी क्रूशियल मंडे के टेस्ट में दोस्तों पास होती हुई अभी फिलहाल दिखाई दे रही है। लेकिन गाइस यहाँ पे तीन करोड़ पचहत्तर लाख रुपए ऑफिशियल नहीं है, एक दो घंटे बाद दोस्तों इसका ऑफिशियल रिपोर्ट हमारे सामने होगा। कितना भी कम होगा, साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन करोड़ से कम तो नहीं ही होगा। इसका मतलब ये पास हो चुकी है। हाँ, यहाँ पे चार करोड़ की भी दोस्तों मोस्ट प्रोबेबली चांस है, क्योंकि रात को दोस्तों इसकी ऑक्यूपेंसी काफ़ी ठीक रही थी। तो आप लोग बोलोगे कि फिर कितना कलेक्शन हो गया है। As a box office India इस मूवी की कमाई तीस करोड़ और लगभग नाइन्टी नाइन लाख, ऑलमोस्ट इकतीस करोड़ दोस्तों आप लोग मान लो कि हो गया है, थर्टी वन करोड़।
हालांकि दोस्तों अगर हम लोग मेकर्स के रिपोर्ट्स को देखते हैं तो उनतीस करोड़ ऑलरेडी दोस्तों इस मूवी ने शुरुआत के तीन दिनों में कर लिया था। तो गाइज यहाँ पे अगर हम लोग इसके मंडे के कलेक्शन मेकर्स के रिपोर्ट्स पे मिलाते हैं तो गाइज ये कमाई लगभग बत्तीस करोड़ और पचहत्तर लाख तो हो ही जाएगा। गाइस इस तरीके के कुछ आप लोग ऑफिशियल मान लो। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ ये नहीं है कि इस मूवी ने मंडे के टेस्ट में पास होके गाइज तीन करोड़ पचहत्तर लाख रुपए कमाया। इंटरेस्टिंग चीज़ गाइज यहाँ पे ये है कि इसका मंडे का ओवरसीज भी काफ़ी धमाकेदार आया। आप लोग बोलेंगे कि कितना आया, मेरा प्रेडिक्शन तो डेढ़ करोड़ था, लेकिन गाइज पता नहीं यार क्या हो क्या रहा है गाइज। पहला दिन साढ़े पाँच करोड़ जो कि वेरी बहुत बिग नंबर है भाई, किसी भी रोम कॉम मूवी के लिए दोस्तों इतना कलेक्शन एक अनएक्सपेक्टेड चीज़ है भाई। शाहरुख खान की मूवी दोस्तों कोविड के पहले एक आई थी जब हैरी मेट सेजल, उसने तो देखो शाहरुख खान से क्या ही कंपैरिजन करें, हालांकि उस मूवी की कमाई भी दस बारह करोड़ रही थी। मैं किसी बिग स्टार से कंपैरिजन करना चाहता हूँ तो याद नहीं आ रहा, लेकिन आप लोग कह सकते हो कि दोस्तों यहाँ पे रणबीर कपूर की तू झूठी मैं मक्कार, ज़रा हटके ज़रा बच के, विकी कौशल की इवन सत्य प्रेम की कथा, इन सबसे ज़्यादा दोस्तों इसने कलेक्शन किया है फर्स्ट डे। सेकंड डे लगभग साढ़े सात करोड़ दोस्तों करके मतलब तोते उड़ा देते हैं। इवन संडे को भी दोस्तों ये मूवी सात करोड़ करती है। तो मुझे लगा कि यार नॉन हॉलीडे है तो गिर जाएगा ओवरसीज में भी, लेकिन गाइज मैं भूल गया कि यार वो वैलेंटाइंस डे चल रहा है और आज की दोस्तों इसका कुछ धमाकेदार इंडिया के अंदर हुआ है, बात करेंगे। लेकिन गाइज ओवरसीज में दो करोड़ के नंबर आ रहे हैं, ये अर्ली एस्टिमेट है, ऑफिशियल नहीं है। ऑफिशियल देखते हैं गाइज क्या रहता है। बीस करोड़ हो गया था तीन दिनों का, तो चौथे दिन का गाइज दो करोड़ मिला के बाईस करोड़, यानी कि दो करोड़ गाइज ये मूवी ओवरसीज से कर रही है कल डे फोर के दिन। और गाइज यहाँ पे हमने जो तीन करोड़ पचहत्तर लाख रुपए की बात की है, इसका ग्रॉस हम लोग लगभग साढ़े चार करोड़ मान लेते हैं, यानी कि साढ़े छः करोड़ दोस्तों अपने ये बॉक्स ऑफिस में शुरुआत के मतलब अपने फर्स्ट मंडे को गाइस साढ़े छः करोड़ ये वर्ल्ड वाइड कर रही है, साढ़े छः करोड़, जो कि गाइस एक बहुत अच्छा नंबर है यार, बहुत अच्छा नंबर है गाइस। और इसको अगर हम लोग 55 करोड़ में ऐड करते हैं तो इकसठ करोड़ पचास लाख रुपए। क्या गाइस ये मूवी अपने बॉक्स ऑफिस में शुरुआत के चार दिनों में इकसठ करोड़ तक पहुंच गई है, इकसठ करोड़ पचास लाख रुपए। आप लोग बोलोगे कि ठीक है ये बात मान लिया कि ये अपने मंडे के टेस्ट में पास हो रही है और अच्छा कलेक्शन कर रही है, लेकिन ये बताओ आज क्या आएगा, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि आज तो कल से भी बवाल। तो गाइस कहने की बात यह है कि मूवी रोमांटिक है, रोम कॉम मूवी है विथ रोबोटिक गाइस यहाँ पे एलिमेंट्स। तो आप लोग कह सकते हो कि दोस्तों आ, और इन लोगों ने दोस्तों एक चीज़ और किया है, मे बी शायद मेरे ख्याल से गाइज एक के साथ एक फ्री शायद कर दिया इन लोगों ने, वन के साथ वन फ्री। अगर आप लोग टी जे मतलब तू झूठी, माफ़ करना, <laughs> Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya आपको शॉर्टकट कर दो गाइज, तो वही कोड यूज़ करके आपको मूवी अगर दो लोग जा रहे हो तो गाइस यूज़ करोगे तो आपको एक टिकट फ्री मिलेगा। तो गाइस शायद इसका रंग आया है और कहीं ना कहीं दोस्तों इस मूवी ने इतना कमाया है, ऑक्यूपेंसी काफ़ी ठीक है। आप लोग बोलोगे कि ठीक है ठीक है, मान लिया ठीक है, लेकिन ये बताओ कि आज का क्या सीन, आज का क्या सिनारियो, ये आज क्या कर रही है भाई कमाई। तो गाइज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज एडवांस बुकिंग कह सकते हैं कि भाई कल से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत ज़्यादा हुआ है। कल कितने की बात कर रहे थे दोस्तों हम लोग, मे बी शायद पिचासी लाख रुपए समथिंग कुछ, एटी फाइव लाख रुपीज़। लेकिन गाइज़ यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि नब्बे लाख रुपए की एडवांस बुकिंग हुई है। जी हाँ गाइस, आप लोग बोलोगे कि यार पाँच ही लाख तो बड़ा है, <laughs> ये कोई बात हुई। लेकिन गाइस हमने बड़ी से बड़ी मूवीज़ को तुरंत खा तुरंत खा मूवी को पर डे कलेक्शन एडवांस में गिरते हुए देखा है। करोड़ नहीं हुआ तो क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पे ये नंबर काफ़ी अच्छा है। अभी मंडे का क्या था मुझे याद नहीं है एग्जैक्टली, लेकिन नब्बे लाख रुपए दोस्तों इसका हुआ है। तो आप लोग कह सकते हो कि भाई ये अमाउंट बहुत अच्छा है और मुझे लगता है कि दोस्तों ये आज अपने बॉक्स ऑफिस में कल से बेटर तो नहीं, लेकिन दोस्तों कल के बराबर कर सकती है। जी हाँ गाइस, आप लोग बोलोगे सठिया गया है क्या, ऐसा कैसे हो जाएगा, कल तीन करोड़ पचहत्तर लाख रुपए आया तो क्या आज भी? हाँ भाई, क्योंकि आज तेरह तारीख है, थर्टीन तारीख, और कौन सा डे है आज भाई मुझे बता दो, क्योंकि हमारा इन सब वैलेंटाइंस वगैरह से कोई सरोकार नहीं है। हम हैं सिंगल, हम हैं देसी आ, आ, बालक गाँव आके, ठीक है गाइस, <laughs> मजाक से हटके। तो आप लोग कह सकते हो कि इसके वजह से गाइस थोड़ा सा मामला सेट हुआ और इसकी गाइस एडवांस ठीक रही है, गिरावट नहीं है। मे भी दोस्तों बताया जा रहा है कि वॉकिंग ऑडियंस आके आग लगा सकते हैं, क्योंकि ये वैलेंटाइंस डे नहीं, प्री वैलेंटाइंस डे है, तो मज़ा आएगा गाइस। कहने की बात यहाँ पे ये है कि आज इसके कलेक्शन देखने में मज़ा आएगा। मुझे लग रहा है कि दोस्तों ये एटलीस्ट तीन करोड़ पचहत्तर लाख तो करेगी। कितना भी कमाई अगर गिर जाएगी, बहुत रद्दी भी हम मान लेते हैं कि गिरती है, तो साढ़े तीन करोड़ तो इसका आएगा ही आएगा। इस तरीके का सीन, इस तरीके का सिनारियो, और ओवरसीज भी दोस्तों करोड़ों में खेलेगी ये मूवी। यानी कि ये मूवी दोस्तों आप लोग कह सकते हो कि इस वीक डेज में भी वीकेंड का मज़ा देगी। देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि भाई कल क्या होगा वैलेंटाइंस डे के दिन। क्या कुछ है आपका इसमें कहना, बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।